हर हर महादेव दोस्तों, स्वागत है आपका महादेव के इस खूबसूरत धाम में, महादेव के इस केदार धाम में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज बहुत दिनों के बाद बर्फबारी थमी है और बहुत ही खूबसूरत यहाँ पर सूर्योदय हुआ है, सूरज आ चुका है और आप देख सकते हो यहाँ पर जो मौसम है वो बहुत ही खूबसूरत हो चुका है केदार वैली का, kedarnath का। यहाँ पर जो लगातार छः दिन से बर्फबारी चल रही थी, जिस दिन से कपाट खुले उसके बाद आज पहली बार यहाँ पर जो मौसम है वो बहुत ही खुशहाल हुआ है और यात्रा खोल दी गई है। दोस्तों, यहाँ पर थोड़ा सा जो ग्लेशियर टूटा था उसकी वजह से रास्ता बंद हो गया था, पर यहाँ पर एनडीआरएफ और एसडीआरएफ और उत्तराखंड पुलिस और जो केदार धाम के जो कर्मचारी हैं उनके सहयोग से यहाँ पर जो ये एवलांच हुआ था, जो ग्लेशियर आया था, आप देख सकते हो यही जो ग्लेशियर था जिसकी वजह से रास्ता बंद हो गया था। बहुत मेहनत के बाद इस ग्लेशियर को खोला गया है। आप देख सकते हो कितना भयानक ये ग्लेशियर आया था। गन, गनीमत रही उस टाइम में यहाँ पर यात्री नहीं थे क्योंकि यात्रा बंद थी। और आप देख सकते हो लोगों के प्रयास से यहाँ पर पुलिस और एसडीआरएफ एनडीआरएफ के प्रयास से रास्ते को खोल खोला गया। रास्ते को खोलने में बहुत मेहनत लगी क्योंकि जो ग्लेशियर था उसको पूरा काटा, उससे पूरी बर्फ़ हटाई, उसके बाद रास्ता क्लियर कर दिया गया है और यात्रा अभी सुचारू रूप से चालू है। कुछ टाइम के लिए यहाँ पर आज घोड़ा और पालकी ये सब नहीं चल पाया उस पर, और पर धीरे धीरे जब पूरी बर्फ़ हटाई गई उसके बाद अभी यात्रा चालू हो चुकी है। अभी जो भी लोग kedarnath dham आना चाहते हैं उनका स्वागत है kedarnath में। दोस्तों, आज जो रहा कम ही श्रद्धालु यहाँ पर पहुँच पाए क्योंकि जो ग्लेशियर था वो टूट चुका था और उसकी वजह से रास्ता बंद था तो लोगों को आने नहीं दिया गया। बहुत ही कम लोग यहाँ पर पहुँचे जो निकल चुके थे जल्दी सुबह, जिन लोगों को सूचना नहीं थी या फिर वो जिद करके निकले थे वही लोग यहाँ पर पहुँच पाए। पर अभी सभी भक्तों के लिए यात्रा खुल चुकी है। अभी तक यही सूचना मिल पाई है कि सब पूरा रास्ता क्लियर हो चुका है, यात्रा खोल दी गई है। और आप देख सकते हो महादेव के इस पवित्र धाम का जो मौसम है वो बहुत ही खूबसूरत हो चुका है दोस्तों। बहुत यहाँ पर अभी जो बर्फ़ जो घिरी हुई थी वो भी अभी थोड़ा सा पिघलना भी शुरू हो चुकी है। उसके बाद जो पुरानी बर्फ़ है वो तो अभी जमी हुई है। तो दोस्तों, मैं आपको सजेशन दूंगा कि अभी यात्रा खुली है तो यहाँ पर तीन चार दिन बहुत ज़्यादा भीड़ रहेगी। अगर आप लोग अभी आपका आने का प्लान अभी का नहीं है तो आप पंद्रह तारीख के बाद आप प्लान कर सकते हो, अगर आप तुरंत नहीं आना चाहते हो, क्योंकि यात्रा बंद थी दो तीन दिन और कम ही लोगों को जाने दिया गया। तो इसकी वजह से अभी जो है बहुत ज़्यादा भीड़ आने की यहाँ पर उम्मीद है, क्योंकि कुछ लोग रुद्रप्रयाग में रुके हुए थे और कुछ लोगों को श्रीनगर में रोका हुआ था यात्रा को जो है, और कुछ लोगों को badrinath भेज दिया गया था। तो बहुत सारे लोग हैं जो इन चार पाँच दिन में kedarnath के लिए निकले हुए थे, वो अलग अलग रूटों पर चले गए या कुछ कुछ लोग रुक गए थे। पर अभी जैसी ही सूचना मिली कि यात्रा चालू हुए है तो सारे लोग अभी निकल पड़े हैं और यहाँ पर तीन चार दिन बहुत ज़्यादा भीड़ रहने वाली है। तो दोस्तों मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग अगर इस यात्रा पर आ रहे हो, अगर आपको भी ज़्यादा तकलीफ़ नहीं उठानी है, आपको आसानी से यात्रा करनी है, तो आप पंद्रह तारीख के बाद आप यात्रा कर सकते हैं, तभी आपको थोड़ा कम भीड़ मिलेगी। भीड़ तो तब भी मिलेगी पर उतनी ज़्यादा नहीं मिलेगी जो अभी ये तीन चार दिन में जो भगदड़ मचेगी, उससे कम ही यहाँ पर भीड़ रहेगी। तो देखिए अगर आप निकले नहीं हैं तो आप अपना जो यात्रा पंद्रह तारीख के बाद कीजिए। अगर आप निकल चुके हैं तब तो को, कोई बात नहीं, उसमें कुछ नहीं कर सकते हैं। अभी यात्रा चालू हो चुकी है, आप आइए, आपका स्वागत है kedarnath dham में। और आप देख सकते हो यहाँ का जो मौसम है बहुत ही खुशहाल हो चुका है अभी फ़िलहाल के लिए। अभी चार पाँच दिन कोई यहाँ पर अलर्ट नहीं है, वेदर ठीक बताया गया है। तो जो उम्मीद है जो बर्फ़ गिरी हुई है या पुरानी बर्फ़ है वो भी बहुत जल्दी यहाँ पर पिघल जाएगी। तो ये रास्ता था दोस्तों जो एनडीआरएफ, पुलिस और एसडीआरएफ और लोकल जो मजदूर थे उनकी सहायता से ये रास्ता पूरा खोल दिया गया है। देखिए कितनी मेहनत लगी, बीस फीट के आसपास लगभग यहाँ पर बर्फ़ जमा हो गई थी जो ग्लेशियर के द्वारा, और उसको पूरा साफ कर दिया गया है। तो दोस्तों आपको ऐसे जो गधेरे बने रहते हैं, एवलांच वाले एरिया है, इन पर ध्यान देना होता है, आपको ऊपर नीचे देख के आना होता है। यही वो एवलांच आया था, ग्लेशियर आया था जिसने पूरा रास्ता बंद कर दिया था। अभी भी इसके आने के चांसेस है। अगर आप यात्रा पर आ रहे हो तो जब आपको ऐसे ग्लेशियर मिलते हैं जहाँ पर रास्ता बना, काट के रास्ता बनाया गया है, तो आपको उनको बहुत जल्दी से जल्दी क्रॉस करना है, वहाँ पर टाइम ज़्यादा नहीं लगाना है, आपको फटाफट उनको क्रॉस करना है, वहाँ पर फ़ोटो नहीं खिंचानी है, रुकना नहीं है। अगर आप कभी भी ऊपर से पत्थर या फिर जो बर्फ़ के बड़े-बड़े गोले बने हुए हैं वो कभी भी लुढ़क के नीचे आ सकते हैं। तो दोस्तों आपको इन इन बातों का ध्यान रखना है। मैं मिलता हूं जल्दी आपको एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए हर हर महादेव। अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने जो आने वाले जानने वाले लोग हैं जो यात्रा पर आ रहे हैं उनको ज़रूर शेयर कीजिए और कमेंट में हर हर महादेव ओम नमः शिवाय ज़रूर लिखिए। जो लोग यात्रा पर आ रहे हैं भगवान महादेव उनकी यात्रा को सफल बनाएंगे। और जो लोग यात्रा पर आना चाहते हैं भगवान उनको अपने धाम पे ज़रूर बुलाएगा। कमेंट में हर हर महादेव लिखने में कंजूसी बिल्कुल ना करें। मिलते हैं बहुत जल्दी। हर हर महादेव।